हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग physics के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखेंगे जो बोर्ड के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, आप इन क्वेश्चनों को देखकर याद कर लें और साथ में नोट कर लें, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखा जाए। किसी परावर्तक सतह से टकराकर प्रकाश के लौटने की घटना को क्या कहते हैं? किसी परावर्तक सतह से टकराकर प्रकाश के लौटने की घटना को क्या कहते हैं? तो प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। देखिए, यहाँ से प्रकाश टकराकर लौट रहा है तो ये घटना प्रकाश का परावर्तन है। दूसरा क्वेश्चन है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर प्रकाश का अपने मार्ग से विचलित होने की घटना। एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर प्रकाश का अपने मार्ग से विचलित होने की घटना क्या कहलाती है? तो इसका आंसर होगा प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन। यहाँ पर एक माध्यम से दूसरे माध्यम पर प्रकाश जाने पर अपने मार्ग से विचलित हो जा रहा है, जिसे प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो लौटने की घटना प्रकाश का परावर्तन और अपने मार्ग से विचलित होने की घटना प्रकाश का अपवर्तन। अगला क्वेश्चन है, किसी कण से टकराकर प्रकाश के चारों दिशाओं में फैलने की घटना क्या कहलाता है? किसी कण से टकराकर प्रकाश के चारों दिशाओं में फैलने की घटना क्या कहलाता है? तो किसी कण से टकराकर प्रकाश के चारों दिशाओं में फैलने की घटना प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाता है। देखिए, कोई कण है और ये प्रकाश किरणें चारों दिशाओं में फैल जा रही हैं, तो ये घटना प्रकाश का प्रकीर्णन है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है। अगला है, किसी प्रिज्म से होकर गुजरने पर प्रकाश का सात रंगों में विघटित होना। किसी प्रिज्म से होकर गुजरने पर प्रकाश का सात रंगों में विघटित होने की घटना क्या कहलाती है? तो इसका आंसर होगा वर्ण विक्षेपण। प्रकाश जब प्रिज्म से होकर गुजरता है तो सात रंगों में बढ़ता है, बैनिया पिनाला। तो इस तरह ये वर्ण विक्षेपण हो गया। तो दोस्तों, आप प्रकाश के परावर्तन, प्रकाश के अपवर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन और वर्ण विक्षेपण में अंतर को याद कर लें। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। वहीं प्रकाश के अपवर्तन कितने नियम हैं? तो इसके भी दो नियम हैं। प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम हैं। प्रकाश के परावर्तन के भी दो नियम और प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम। ये दोनों ही सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, तारों का टिमटिमाना किसके कारण होता है? तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तो इसका आंसर होगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पानी में डाली हुई छड़ी, पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ा मालूम क्यों पड़ता है? पानी में छड़ी को डालने पर टेढ़ा क्यों मालूम पड़ता है? तो इसका आंसर होगा प्रकाश के अपवर्तन कारण। इसका भी आंसर होगा प्रकाश के अपवर्तन कारण।
अगला क्वेश्चन है, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? यह बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। तो इसका आंसर होगा प्रकाश के प्रकीर्णन कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, क्योंकि नीला रंग आकाश में सबसे अधिक फैलता है। अगला है, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना कौन किसके कारण होता है? सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना किसके कारण होता है? तो इसका भी आंसर होगा लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होने का लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होने का कारण हमारी आंखों तक लाल रंग पहुंचता है, इसलिए सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई देता है। काल्पनिक दर्पण, अगला क्वेश्चन है, काल्पनिक दर्पण हमेशा कैसा बनता है? तो काल्पनिक दर्पण हमेशा सीधा बनता है। वहीं वास्तविक दर्पण कैसा बनता है? तो वास्तविक दर्पण हमेशा उल्टा बनता है। वास्तविक दर्पण हमेशा उल्टा बनता है। अगला क्वेश्चन है, हमेशा काल्पनिक सीधा एवं बराबर प्रतिबिंब किस दर्पण में बनता है? हमेशा काल्पनिक सीधा और बराबर प्रतिबिंब हमेशा समतल दर्पण में बनेगा। समतल दर्पण में हमेशा काल्पनिक सीधा एवं बराबर प्रतिबिंब बनेगा। वहीं किस दर्पण में हमेशा काल्पनिक सीधा एवं छोटा प्रतिबिंब बनता है? इसमें बराबर, इसमें छोटा प्रतिबिंब। तो उत्तल दर्पण में हमेशा काल्पनिक सीधा एवं छोटा प्रतिबिंब बनता है। अगला क्वेश्चन है, काल्पनिक और वास्तविक दोनों प्रकार का प्रतिबिंब कौन सा दर्पण बनाता है? काल्पनिक और वास्तविक दोनों प्रकार का प्रतिबिंब कौन सा दर्पण बनाता है? तो इसका आंसर होगा अवतल दर्पण। यहाँ पर देखिए, उत्तल दर्पण और समतल दर्पण हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब बनाते हैं, काल्पनिक प्रतिबिंब बनाते हैं, जबकि अवतल दर्पण काल्पनिक और वास्तविक दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाता है। अगला क्वेश्चन है, अभिसारी लेंस किसे कहते हैं? तो अभिसारी लेंस उत्तल लेंस को कहते हैं, उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्योंकि यह किरणों को एक जगह एकत्रित कर देता है, इसके समांतर आने वाली किरणें लेंस के मुख्य फोकस पर एकत्रित हो जाती हैं, इसलिए उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अपसारी लेंस किसे कहते हैं? तो अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं, क्योंकि अवतल लेंस के समांतर आती हुई किरणें लेंस पर पड़ने के बाद दूर फैल जाती हैं, प्रधान अक्ष से दूर भागती हैं, इसलिए अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। तो दोस्तों, इन सभी क्वेश्चनों को आप याद कर लें, रट लें, क्योंकि ये बोर्ड के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें तथा संतोष विज्ञान चैनल को अंत में सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, धन्यवाद।